जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो आज मैं बात करूंगा उत्तर प्रदेश कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2024 की। 50 लाख से अधिक लोगों ने इस वैकेंसी का फॉर्म भरा था और 50 लाख लोगों ने ही इसका एग्ज़ाम दिया था। 17 और 18 फरवरी को हुए इस एग्ज़ाम को जब अगले दिन पता चला कि ये एग्ज़ाम लीक हो गया है तो कई विद्यार्थियों ने इसके लिए धरना प्रदर्शन किया, इको गार्डन गए। मैं भी इसमें सक्रिय रहा, मैं भी कई दिनों तक गया। इसकी इसकी जांच हुई, जांच के लिए एक समिति बनाई गई। समिति जांच कर रही थी। पिछले दिनों कई गिरफ्तारियां हुई, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। लेकिन इसको लेकर आज एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है। अपडेट ये सामने आई है कि एटीएस ने अपनी रिपोर्ट डीजीपी श्री प्रशांत कुमार जी को सौंप दी है और इसके मुताबिक पता ये चला है कि जो भर्ती निरस्त कराई गई, सॉरी, ये जो पेपर लीक हुआ था उसमें जो मुख्य आरोपी थे वो थे प्रिंटिंग प्रेस वाले और कोरियर सर्विस वाले। जी हाँ, जो एजेंसी पे, ट्रांसपोर्ट कंपनी पेपर को एक जगह से दूसरे, गाजियाबाद की कंपनी है जो एक जगह से दूसरे जगह पेपर ले जाने का काम करती है, उसके कुछ कर्मचारियों ने पेपर को लीक किया। लीक कैसे किया? इन लोगों के जो प्रिंटिंग मशीन है उसका जो मालिक था उसके संपर्क में और जो कुरियर कंपनी है इसके संपर्क में कई कोचिंग सेंटर वाले थे। कई कोचिंग सेंटर के जो ऑनर थे उन्होंने इनको मोटी रकम दी और कहा कि आप पेपर लीक करके मुझे दे दीजिए। तो जो कुरियर कंपनी का जो मालिक था, जो मुख्य अभियुक्त जिसको माना जा रहा है, उसने सील खोलकर आईफोन से फ़ोटो खींचकर और कई बड़ी-बड़ी कोचिंग संस्थाओं को ये कॉपी सेंड कर दी। गिरफ्तारी हुई तो पता चला कि जो प्रिंटिंग प्रेस का मालिक था वो तो विदेश भाग गया, लेकिन जो ट्रांसपोर्ट कंपनी थे वो पकड़ा गया। उसने इन सब बातों का खुलासा किया। ऐसे में डीजीपी श्री प्रशांत कुमार सर कह रहे हैं कि ये बहुत ही लंबी प्रक्रिया, अभी इसमें कई लोग और भी जांच में आ सकते हैं। ऐसे में ज़रूरत ये है कि सरकार ने यदि कहा है कि आपका एग्ज़ाम तीन महीने छः महीने के अंदर कराना है तो कुछ भी बड़े बदलाव हो सकते हैं। ऐसे में आप तैयार रहें हर एक सिचुएशन के लिए। मैंने पिछली बार भी कहा था कि कहीं ना कहीं इसमें बहुत बड़े लोग इन्वॉल्व हैं। लोगों ने कई कमेंट किए, मुझे उसकी परवाह नहीं है, लेकिन फिर भी आज मैं कह रहा हूँ कि आप हर एक सिचुएशन के लिए तैयार रहिए। हो सकता है आपका फिजिकल कराया जाए पहले या हो सकता है एग्ज़ाम कराए, लेकिन आप दोनों तरीके से प्रिपेयर रहेंगे तभी आप अपनी एक सीट कंफर्म कर पाएंगे। तो ये थी आज की बड़ी अपडेट, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।